Everyone welcome back to channel. काफ़ी टाइम हो गया है, काफ़ी टाइम से ब्लॉग नहीं बनाया है, दिवाली निकल गई है और काफ़ी सारे काम भी हो गए हैं। और ठंड आने के साथ साथ ग्वालियर में बारिश भी आ चुकी है अच्छी खासी, तो बारिश हो रही है और मौसम अच्छा है। तो आज का दिन देखते हैं कैसा जाता है और क्या क्या करने वाले हैं आज के दिन में।
सो आज हम पोरवल कंप्यूटर से, जो कि पारसमणि मॉल में बना हुआ है ग्वालियर में, वहाँ से एक एचपी का लैपटॉप लेके आए हैं। तो उसके बाद उसको दिखाते हैं कैसा लेके आए हैं और होप सो आपको मॉडल काफ़ी पसंद आने वाला है। मॉडल नंबर है एचपी का pavilion gaming laptop पंद्रह E C two zero seven five A X. इसमें राइजन का प्रोसेसर लगा हुआ है फाइव और पाँच सौ बारह G B S S D लगी हुई है, आठ जी बी की रैम है, हमने आठ जी बी की रैम और बढ़वाई हुई है। उसके अलावा ये विंडो टेन के साथ आया है, अभी इसको अपग्रेड कर लेंगे। उसके अलावा और इसमें thirty fifty R T X graphics card लगा हुआ है एनवीडिया का, जो कि सबसे अच्छा है इस टाइम पे, तो वो यूज़ करने वाले हैं हम। तो अभी आपको मॉडल दिखाता हूँ निकाल के कैसा है। लैपटॉप के साथ मिला हमें लैपटॉप बैग मिला है एचपी का, जो कि थोड़ा सही मटेरियल का बना हुआ है ये वाला बैग। मतलब जो उसके साथ देते हैं वो इतना अच्छा नहीं आता था पहले, लेकिन अभी ये अच्छा खासा लैपटॉप बैग देने लगे हैं। काफ़ी सारी जिप हैं और काफ़ी बड़ा भी है, तो आप लैपटॉप के अलावा और भी काफ़ी सारा कैरी कर सकते हैं। क्योंकि ये गेमिंग लैपटॉप है इसलिए इसके साथ बैग भी अच्छा दिया है गेमिंग वाला। और इस लैपटॉप का वेट है two point three K G something है, तो काफ़ी ज़्यादा वेट हो जाता है ये। और बताता हूँ आपको इसके अलावा क्या-क्या मिला है हमें, तो देखते हैं क्या-क्या मिला है। एक तो हमें मिला है क्लीनिंग किट दिया है, जो स्क्रीन वगैरह साफ़ करने के काम आने वाला है। उसके अलावा आप खोलते हैं इसके अंदर क्या-क्या दिया है। स्क्रीन गार्ड दिया है, की गार्ड दिया है और एचपी का माउस दिया है, वायर्ड माउस है, ये वाला मॉडल है, मतलब चल जाएगा ठीक ठाक, देखने से तो लग रहा है। और क्या है, और एक चार्जर है 200 वाट का, मतलब अच्छा खासा आप क्विक चार्ज हो सकता है। 200 वाट का चार्जर है, जल्दी चार्ज करना चाहिए इसे। अच्छा ठीक है, देखेंगे, चेक करके बताएंगे कि कितना टाइम लेता है फुल चार्ज होने में। और आप फाइनली लैपटॉप को दिखा देते हैं।
ये रहा मॉडल, लुक वाइज आप देख सकते हो। साइड से देखोगे तो काफ़ी सारे पोर्ट दिए हुए हैं, एच डी एम आई दिया है, यू एस बी दिया है, उसके अलावा लेन केबल दी है, सी टाइप भी दिया है, कार्ड रीडर के लिए दिया है। अगर आप पे एस डी कार्ड वगैरह है जो कि बड़ा वाला कैमरे में यूज़ होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। और आपको हेडफोन के लिए भी जैक दिया हुआ है थ्री पॉइंट फाइव। दूसरी साइड देखेंगे वो भी एक और पोर्ट मिल जाता है यू एस बी का, और इसी साइड आपको एक एल ई डी लाइट है और चार्जिंग का पोर्ट दिया हुआ है, तो जिससे जहाँ जो चार्ज होगा तो आपको लाइट से पता चल जाएगा। और आप एच पी की ब्रांडिंग देख सकते हैं पर्पल कलर में ब्लैक के साथ, तो काफ़ी अच्छी लग रही है। उसके नीचे पीछे की साइड देखेंगे तो पवेलियन की ब्रांडिंग की गई है जो कि काफ़ी अच्छा लुक दे रही है। और अगर हम इसको खोल के देखेंगे तो नीचे चला जाता है वो, और इसको घुमाते हैं तो कुछ ऐसा लुक आने वाला है। ऊपर की साइड कैमरा दिया हुआ है, नीचे की साइड एचपी की फिर से ब्रांडिंग। और ये स्पीकर ग्रिल जो लगी हुई है ये सिंपल नहीं है, थोड़ा सा कर्व दिए हुए हैं, जो डिज़ाइनिंग दिखी रही है इसी डिज़ाइनिंग में बना हुआ है इसका। और ये है कीबोर्ड, यहाँ पे राइजन की ब्रांडिंग की है, आर टी एक्स इनवीडिया की ग्राफिक्स कार्ड की भी ब्रांडिंग की है। वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ पे चलता है ये रिफ्रेश रेट का। तो चालू करने के लिए सिर्फ और सिर्फ इस बटन को एक बार क्लिक करें और फाइनली चालू हो गया। काफ़ी फास्ट चालू हुआ है। तो देखते हैं, यूज़ करके बताएंगे तो आपको कैसा लगा ये लैपटॉप, आप हमें बता सकते हैं। फाइनल चीज़ तो रही गई इसकी प्राइसिंग। तो प्राइसिंग आपको बता देते हैं। प्राइसिंग है इसकी सेवेंटी थ्री थाउजेंड प्लस किसके साथ, सोलह जी बी रैम के साथ, जो आपको बताया था शुरू में, उसमें आठ जी बी और प्लस कराई है। तो ये लैपटॉप हमें पड़ा है सेवेंटी थ्री थाउजेंड का। तो इसमें सोलह जी बी रैम हो गई है और ग्राफिक्स कार्ड आर टी एक्स का थ्री फिफ्टी लगा हुआ है। तो होप सो ये हमें अच्छी प्राइस में मिला हुआ है। और एक और अच्छी चीज़ कि इससे पहले भी यही लैपटॉप लिया था, उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आई थी, लेकिन जैसे ही हम शोरूम पे गए उन्होंने कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं की और हमें एक्सचेंज करके दूसरा लैपटॉप दे दिया और इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, यूज़ कर रहे हैं, अच्छा है काफ़ी सारा। तो हम देखते हैं चला के थोड़ा भी कैसा चलने वाला है। तो आप देख सकते हैं ये विंडो टेन के साथ आया है, तो इसका अपडेट ज़रा चेक करते हैं। रिज्यूम अपडेट क्या बोलता है, कितना निकल सकता है। कितने जीबी का विंडो 11 है ये चेक करके ही पता चलेगा। तो क्या होने वाला है, डाउनलोडिंग चालू हो गई है ज़ीरो परसेंट, अभी दिखा नहीं रहा, लेकिन काफ़ी सारा डाउनलोड होगा तब जाके विंडो 11 आएगी इसमें। टाइम हो गया बारह बज के ग्यारह मिनट और अपडेट अभी भी चल रहा है। हालांकि मैंने काफ़ी कोशिश की मोबाइल से जल्दी हो जाए, लेकिन जल्दी नहीं हो सकता, नेट स्लो ही रहता है। कुछ चीज़ें देखी होंगी आपने, बस दो तीन चीज़ें रह गई हैं अभी, बाकी सारा अपडेट हो गया, बस रिस्टार्ट करना है और चालू। देखते हैं शायद कल तक हो जाएगा। तो सो गाइस, ब्लॉग को यहीं तक समाप्त करते हैं और मिलते हैं कल। और इस वीडियो में आपको कुछ भी पसंद आया हो, लैपटॉप अच्छा लगा हो, कुछ भी अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर करें और देखते रहें lalit verma vlog। मिलते हैं कल, बाय बाय, टेक केयर।